कथा Long Walk to Freedom में लिखते हैं मैं मूलता एक आशावादी व्यक्ति हूँ मेरे भीतर ये उमीद प्राकृतिक रूप से ही थी या फेर ये मेरी परवरिश का नतीजा रही कह नहीं सकता कई ऐसे अंधिरे छण थे जब मानवता के ऊपर मेरे इस विश्वास की परीक्षा ली गई ल उमीद और आप्टिजम की जो बात आज हम अपने शो के शुरुआत में कर रहे थे उसे अगर नेलसल मंडेला के अलावा किसी और ने कहा होता तो शायद हमारे लिए उसे नकार ना आसान होता कि जाके पैर न पढ़ें बिवाईं बेका जाने पीर पर आई लेकिन सावत कांधी कहे जाने वाले नेलसल मंडेला की बात को नकार कर आगे बढ़ जाना इसलिए थोड़ा कठिन हो जाता है क्योंकि उनकी कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं दिखेगा वैसे तो उनकी ऑटोबायग्रफी का एक एक वर्क एक हर्फ मोटीवेटिंग है लेकिन आज के लिए सिर्फ यही तत्य काफी है कि वो अपने रंग भेद विरोधी संघर्ष के चलते 27 वर्ष तक रॉबिन द्वीब के कारागार में कैद रहे थे लेकिन तब भी उमीद का एक सिरा कसकर पकड़ा हुआ था और उसी के साहरे एक दिन उनका देश नसल भेद से आजाद हु वही जो नेलसन मंडेला ने रेसिजम के खिलाव अपनी लडाई के दौरान किया जो महत्मा गांधी ने सत्यागरह के दौरान किया जो अबराहम लिंकर ने सिविल वार के दौरान और पांड़ों ने वनवास के दौरान किया हमें भी उमीद का एक सिरा पकल कर रहना है कसकर और आपके हातों की पकल को बढ़ाने के लिए हम तो रोज सुबह आते ही हैं उम्मीद की बात का एक नया एपिसोड लेकर जिसमें बताते हैं उन लोगों, परिवारों, संस्थाओं, घटनाओं और मुहिम के बारे में जिसे सुनकर आपको भी यकीन होता है कि हाँ अगर ये ह तो यकीनन फिट से जर्रा-जर्रा महकेगा खुश्बू के मौसम आएंगे आए शुरू करते हैं उम्मीद की बात डल लेक, यहाँ पर भारत के एक मातर तैरते पोस्ट आफिस के साथ साथ अब भारत की एक मातर तैरती एंबुलेंस भी है दरसल डल जील के इर्दगेर्द और इसके किनारों पर हजारों लोग रहते हैं एंबुलेंस उविधना होने के चलते इन लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता था पिछले साल यानी कोविट की फर्स्ट वेव के दौरान लोगों की इनी दिक्कतों को देखते हुए एक हाउस बोट के मालिक ने पहले तैरने वाली अम्बुलेंस बनानी की ठानी तारिक मुहम्मद पतलू राम के ये शक्स इस काम में तकरीबन एक साल तक लगे रहे और अब ये अम्बुलेंस तैयार है जब दूसरी लहर के चलते वादी में भी कोविट के मामले बढ़ने लगे तो तारिक के पास फोन कॉल्स की जड़ी लग गए तारिक ने अपनी अम्बुलेंस के माध्यम से ज़रूरत मंदों को उचित साहता दी फिलवक्त इस फ्लोटिंग अम्बुलेंस में सभी तरह के ज़रूरी उपकरान मौझूद है जैसे फस्टेट केट, स्ट्रेचर, वीलचेर, बीपी सेट और पीपीए केट अम्बुलेंस में साइरन और स्पीकर की सुविधा भी है तारिक स्पीकर का उपयोग जरूरी सूचनाओं को एम्प्लिफाई करने और लोगों को मास्क पहनने जैसे महत्पूर्ण चीज़ों के बारे में जागरूग करने के लिए करते हैं तारिक के मताबिक 2-3 दिन के भीतर इसमें ऑक्सीजन सिलेंडर की भी सुविधा हो जाएगी लेकिन उनकी प्रशासन से अपील है कि इस एम्बुलेंस के लिए एक डॉक्तर की सुविधा भी उपलब्द करवा दी जाए तो कोविट पेशेंट्स का जीवन बचने की प्राइकता और बढ़ जाएगी अगर नहीं तो इसी बोट के अंदर उसके दूसरी उमीद की बात चेर नहीं से शहर के उत्तरी इलाके में रहने वाले दो युवा वसंद कुमार और सत्यराज कोचिंग सेंटर चलाते हैं ये कोचिंग सेंटर अंडर प्रिवलेज़ लोगों के लिए है और फ्री है अब इन दो युवाओं ने कोविट की सेकेंड वेव के दौरान भी समाज की मदद करने की ठानी और इसी के चलते ही ये युवक दो आटो रिक्षा खरीद लाए फिर करीब देर लाग रुपे ख इनका ऑक्सिजन ऑटो नाम का विश्कार रोज कम से कम 20 मरीजों की हल्प कर रहा है हलाकि इनके पास दक्षनी चैन्ने से भी कॉल्स आते हैं लेकिन ऑक्सिजन सिलेंडर से जोड़े खत्रों के चलते ये सिर्फ 5 किलोमीटर की रेडियस को ही कवर कर पा रहे है पिछले साल इन्होंने एक फ्री क्लीनिक भी चलाया था जिस कानुभव उन्हें इस ऑक्सिजन ऑटो इनिशेटिव में काम आ रहा है अपने पूरी ऑपरेशन के दौरान ये दोनों कोविट प्रोटोकॉल का पूरा ध्यान रखते हैं और पीपी किट पहन कर रहते हैं कई घंटों तक इस किट के भीतर रहने से इनकी हालत हाला की खराब हो जाती है लेकिन ये नौजवान कहते हैं कि जब कोई मरीज राहत भरी सांस लेता दिखता है तो हमारी ये परेशानी छूम अंतर हो जाती है तीसरी उमीद की बात बिहार के मोतिहारी से यहां के एक समाज सेवी शंभूनात सिकरिया ने कैसा सनिटाइजर इजात किया जो पूरी तरह से प्राकृतिक चीजों से बना है इसमें है नीम, कपूर, नारियल पाउडर, विनायक, नीबू, पुदीना और बाकी हरबल में लगाया और अब लोगों को वो मुफ्त में ये सेनिटाइजर बांट रहे हैं, इसको मोतिहारी में लोग खूब इस्तेमाल कर रहे हैं, साथी पटना से भी इसकी डिमांड आ रही है, मोतिहारी से टीवी टुडे नेटवर्क के समाधा था सचिन पांडे के मुताबिक द है, यह आप कहीं भी स्प्रे कर सकते हैं, इससे कोई खतरा नहीं है, और यह पून रूपिय ना एंटी वैक्टेडिया, एंटी वाइरस और एंटी फंगर्स है, और एदाम 101 परसंट उमीद की चौथी बात दक्षुन कश्मीर के पुलवा माजिले से, इस स्टोरी की भी सें और हेंटाइजर और हेंटबॉश के दाम अचानक से बढ़ा दिये, तो यहां रहने वाली निलोफर मंजूर ने तै कि अब वो इन दोनों चीजों का निर्माल करेंगी, इस से दाम को मनमाने डंग से बढ़ने से रोका जा सके और रोजगार श्रिजेत हो, इसके वास्ते इ हम पना रहे हैं डिश वाज जल, हैंड सैनिटाइज, यह एंड वाश, और बास हुम किलीनर होर पिक बड़ जादा दर डिमाड आज इस पैंडेमिक डेज में हैंड एंड सैनिटाइजर की हैं, हैंड वाश की हैं, जो कि हम्हें इतना प्रवाइड नहीं है, अब़ी इसकी ज्यादा डिमार्ड आ रही हैं बड़ इतना नहीं कि हम बहुत आगे पांच वी स्टोरी हमें मिली इंडिया टूड़े के वेब पोर्टल से स्टोरी कोलकाता की है यहां के पार्क स्ट्रीट में रहने वाली सुजाता अपने इलाके के कोरोना मरीजों को मुफ्त में घर का शा गंटे पहले संपर करना होता है फूड डिलीवरी का खर्च भी खुद उठाती है और इसके लिए उबर कनेक्ट या स्वेगी जीनी का सहरा लेती हैं सुजाता के पती जीतू रामपुरिया और उनके माता पिता श्री प्रकास चौधरी और सर्ता चौधरी भी इस पहल में उनकी मदद कर रहे हैं सुजाता कहती है कि जब कोविड-19 रोगी उन्हें थैंक्स कहते हैं तो दिन बन जाता है और ठकान के बावजूद अच्छी नहीं दाती है अगली उमीद की बात उडिसा की राजधानी भुवनेश्वर से हॉस्पिटल की अनुपलवधिता का यहां परिवार के जन कोरोना ग्रस्त हैं और ये लोग बाहर जाकर भोजन सबजी राशन नहीं खरीच सकते ऐसे मैं कई बार भूके रहना पड़ता है और इसी को देखते हुए उडिसा के सत्पाल सिंग ने के सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेर कर दिया इस नोटिफिकेश से शुरू हुई सेवा में पहले तो 20-25 डाइट के अनुरूद आते थे लेकिन जब एक इस्थानी निउस्पेपर के माध्यम से वाट्सेप नमबर सर्कुलेट हुआ तो अब 500-600 टैकेट की डिमार्ड आने लगी जिससे सत्पाल की टीम डिलीवर भी कर रही है सिर्फ हवन पाल सिंग और ये ये पिछले तीन सालों से मजदूरों और गरीबों के लिए अपने घर पर लंगर का आयोजन भी कर रहे हैं आज की आखरी स्टोरी हमें मिली देश की राजधानी दिली से कुछ दिन पहले एक ट्वीट बहुत रिट्वीट हो रहा था 21 वीग की प्र आकाश दीब से संपर किया कोरोना सर्वाइवर आकाश दीब का ब्लड ग्रूप ओ पॉस्टिव था उन्होंने तुरंत प्लाजमा दान देने की अपनी इच्छा जताई और जीवन रक्षक ने जैसे निर्देश दिया था प्लाजमा डोनेट करने के लिए त्या दिन और त उस्पिटल पहुंचे लेकिन हर दान करता में कुछ ना कुछ ऐसी कमी रह जा रही थी कि घंटों बीट जाने के बावजूद प्लाजमा का इंतजाम नहीं हो रहा था उन्होंने उम्मीद खो दी थी लेकिन दिल्ली पुलिस के SI ने इस उम्मीद को पूरा कर दिया ललन सुनते हैं महक को महक अपने कॉलेज के साथियों के साथ मिलकर गैर लापकारी संग्ठन हारवर्ड स्माइल्स चलाती हैं यह संग्ठन कोरोना महमारी के दौरान लोगों को मास्क और सैनिटाइजर जैसी आवश्यक आपूर्ती दिल्वाने में मदद करता है इसके लावा य हैं कि अपने आपको कैसे बचाफ करना है अगर उनको मास्क चाहिए हम लोग प्रवाइट कर वा रहे हैं अब अम लोग देख रहे हैं जैसे कि हॉस्पिटल बैज हैं ऑक्सिजन सलेंडर्स हैं प्लाजमा हैं इन सब कितनी कमी चल रही है और लोगों को कितना गिड़ गिड लोगों ने ये भी देखा कि लोग कैसे अपने आपको घर की अंदर रख रहे हैं काम कम कर रहे हैं लेकिन कुछ लोगों का रोजगार भी चिंचुकर इसलिए हम लोगों को ही साथ मिलकर बढ़कर इकटे होकर इस बिमारी से बाहर रिकलना है उन लोग की मदद करनी है जिन लोगों के पास खाने के लिए नियां जिन लोगों के पास अपना दिन के लिए पूरे दिन के लिए खाना भी नहीं है वैस्म तो तेने पीर पराइड जाने रहे संत नर्यहरी मेहता का यह भजन ने लेकिन इसका दूसरा और बड़ा उद्देश ये है कि ये शो आपको मोटिवेट करें कि आप दूसरों के लिए भी उम्मीद बनें छोटी ही सही पर बने जरूर पर दुखे उपकार करें तो ये मन अभिमान ना आने रहे जाते जाते आपको इस वीडियो के साथ छोड़े ज करना है जो अतीत में कई बार अपनी असमवेदन शीलता के लिए को ख्यात हुआ कोविट काल के दौरान का ये वीडियो हमें एक छोटा सा गुड जेस्चर भर लगेगा लेकिन इस वीडियो से शो को अंत करने का सबब ये कि हो सके तो शो खत्म होने के बाद भी हम सब एक अपल को सोच सके अंतिम बार हमने कब किसी अंधे को सड़क पार करवाई थी कब अंतिम बार हमारी आखें किसी दूसरे के काम आई थी आज के लिए इतना ही कल फिर मुलेंगे ये उमीद है तब तक आप अपनी उमीदों के परों में परवास बनाई रखें दूर तक जाना है आपका दिन उमीद से भरा हो